Hello friends, welcome to my channel diet and fitness. मेरा नाम है आकांक्षा और आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि dragon fruit खाने से हमारे शरीर को कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं। तो दोस्तों, आजकल मार्केट में एक नया फ्रूट आने लगा है। अ, कुछ सालों से ये आरा-, आराम से मिल जाता है, मार्केट में आसानी से दिख जाता है, जिसे कहते हैं dragon fruit. अ, dragon fruit लाल या फिर गुलाबी, थोड़ा जो एकदम अट्रैक्टिव ऐसा कलर होता है उसका बाहर से, और बाहर से कांटे भी होते हैं उसके शरीर पे। अ, कुछ भी हार्मफुल नहीं होता है, लेकिन उसमें यानी कि अगर, अ, अन-, बा-, अच्छे से आप छील लो तो अंदर बहुत ही अच्छा ऐसा फल मिल जाता है आपको। अंदर से सफ़ेद ऐसा हिस्सा आपको मिल जाता है जिसमें छोटे-छोटे काले रंग के बीज होते हैं। Dragon fruit की, अ, जो इमेज होती है वो भी मैं आपको यहाँ पे कहीं दिखा दूँगी, तो आप देख सकते हो, आपको समझ आएगा किस फल के बारे में हम बात करते हैं। तो, अ, dragon fruit जो होता है उसका टेस्ट यानी कि उसके जो स्वाद होता है उसकी अगर हम बात करें तो, अ, तरबूज जैसा या फिर वाटरमेलन जैसे हम कहते हैं उसके जैसा थोड़ा सा अच्छा सा ऐसा मीठा ऐसा उसका टेस्ट आता है। और उसी के साथ साथ बहुत सारे पोषक तत्वों से भी ये फल भरपूर होता है। पोषक तत्वों की अगर हम बात करें तो सबसे पहले तो एंटीऑक्सीडेंट से ये भरपूर होता है, उसी के साथ साथ Vitamin C है या फिर फाइबर है ये भी इसमें होता है, बीटा कैरोटीन है, लाइकोपीन है। और मिनरल्स की अगर हम बात करें तो कैल्शियम, मैग्नीशियम, iron ऐसे कई सारे मिनरल से भी ये फल जो होता है वो भरपूर होता है। तो इसीलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि dragon fruit अगर आप खाते हो तो उससे आपके शरीर को क्या फ़ायदे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको याद दिला दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी बहुत सारी वीडियोस मेरी आती रहती है जिसमें हम अलग-अलग पदार्थ के बेनिफिट जो होते हैं, फ़ायदे होते हैं वो देखते हैं। तो वो सारी वीडियोस अगर आपको देखनी है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में लगभग 10 फ़ायदे बताऊंगी मैं आपको dragon fruit खाने के। सबसे पहले तो diabetes से हमारे शरीर की रक्षा करता है और उसी के साथ साथ जिन जिन लोगों को diabetes है ऐसे लोगों के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें, अ, कई सारे जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं dragon fruit में, जैसे कि, अ, फिनोलिक एसिड है या फिर कई सारे जो बाकी के मिनरल्स होते हैं वो काफ़ी असरदार होते हैं हमारे सेल्स को बचाने के लिए। सेल डैमेज जो होता है, ख़ासतौर पर फ्री रेडिकल्स की वजह से जो सेल डैमेज होता है उससे ये हमारे शरीर की रक्षा करते हैं और उसी के कारण ये diabetes से भी हमारे शरीर का बचाव करते हैं। और दूसरी अच्छी बात यह है कि इसमें फाइबर की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है, Vitamin C की मात्रा काफ़ी अच्छी होती है। तो इसीलिए जिन जिन लोगों को diabetes है ऐसे लोगों के लिए भी उनके, अ, शरीर की जो शुगर लेवल्स होती है उन्हें नियंत्रित रखने के लिए ये अच्छा होता है। अगला फ़ायदा जो है dragon fruit का वो है iron से ये भरपूर होता है। तो फिर उसके कारण anaemia जैसी जो बीमारियाँ होती है, खून की कमी जिसे कहते हैं, ऐसी बीमारियों से भी हमारे शरीर की ये रक्षा करता है। बहुत कम फल ऐसे होते हैं जिनके अंदर iron की मात्रा अच्छी होती है, उनमें से एक dragon fruit है। तो इसीलिए अगर आप dragon fruit खाते हो रोज़ाना या फिर जितना भी हो सके उतना खाते हो तो ये काफ़ी अच्छा रहता है, हमारे शरीर को iron देता है। और iron का जो काम होता है हमारे शरीर में ऑक्सीजन का संचरण है या फिर हम जो भी अन्न खाते हैं उससे ऊर्जा की निर्मित है, हमारे शरीर के सारे अंगों तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम भी यही करता है। तो इसीलिए आप dragon fruit भी ज़रूर खा सकते हो anaemia जैसी बीमारियों से दूर रहने के लिए। और एक अच्छी बात यह है कि इसमें iron के साथ साथ Vitamin C भी मौजूद है। तो जैसे कि मैं मेरे वीडियोस में बताती रहती हूँ कि iron युक्त पदार्थ जब भी आप खाते हो तो iron के शरीर में अब्जॉर्प्शन के लिए, शोषण के लिए Vitamin C काफ़ी ज़रूरी होता है। तो ये दोनों जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, वो आपको dragon fruit में मिल जाते हैं। तो जाहिर सी बात है dragon fruit अगर आप खाते हो तो शरीर को iron भी मिलेगा और iron अच्छे से शरीर में अब्जॉर्ब भी होगा और शरीर को Vitamin C भी मिलेगा। अगला फ़ायदा है dragon fruit का, ये हमारे शरीर के हृदय रोग और cancer जैसे रोगों से भी रक्षा करता है। तो आ, हमारे शरीर के जो ट्राइग्लिसराइड लेवल्स होते हैं और उसी के साथ साथ शरीर में जो बुरा कोलेस्टेरॉल होता है, इनकी मात्रा कम करने के लिए, इन्हें नियंत्रित रखने के लिए ये काफ़ी मदद करता है। और Vitamin C जैसे जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं उनसे ये भरपूर है, जो कि cancer सेल्स से लड़ने के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। तो इसीलिए cancer से बचाव होता है हमारे शरीर का। और बीटा कैरोटीन है या फिर लाइकोपीन है, ऐसे जो घटक होते हैं वो भी cancer और हृदय की बीमारियाँ, ऐसे सारी बीमारियों से हमारे शरीर की रक्षा करता है। एंटीऑक्सीडेंट्स की अगर हम बात करें तो एंटीऑक्सीडेंट जितना आप नेचुरल फॉर्म में लेते हो, यानी कि खाने से, आहार से जितना लेते हो, वो काफ़ी अच्छा होता है। ना कि हम जब भी सप्लीमेंट्स वगैरह लेते हैं एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ बाकी के भी, यानी कि विटामिन्स है, मिनरल्स है, उसके जो सप्लीमेंट्स लेते हैं वो कैसे होता है, वो आर्टिफिशियल होता है। तो इसीलिए आर्टिफिशियल चीज़ों से अच्छा है कि जितना नेचुरली हो सके वो आप आपके आहार में लो। उसका अब्जॉर्प्शन जो होता है, शरीर में शोषण होता है, वो थोड़ा कम होता है। इसीलिए आपके रोज़ के आहार में या फिर जितना भी आप जो भी आहार लेते हो, हफ्ते में एक दो बार तो सारी चीज़ें, सारी विटामिन्स, मिनरल्स आपके आहार में आने चाहिए। अगला फ़ायदा है इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। तो dragon fruit के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में फ्लेवोनॉइड्स है, फिनोलिक एसिड है, ऐसे कई सारे एंटीऑक्सीडेंट मौजूद है जो कि हमारे शरीर की जो सेल्स होती है, ख़ासतौर पे जो वाइट ब्लड सेल्स होती है, यानी कि डब्ल्यू बी सी जिन्हें आप कहते हैं, उनकी रक्षा करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और उसी के साथ साथ क्योंकि आपकी इम्यूनिटी ये बढ़ाता है तो कई प्रकार के जो इन्फेक्शंस का खतरा होता है वो भी यहाँ पे कम हो जाता है। तो इसीलिए आपको अगर आपकी रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ानी है और इन्फेक्शन है या फिर जो भी बीमारियाँ होती है उनसे दूर रहना है तो भी आप Dragon fruit का समावेश अपने आहार में ज़रूर कर सकते हो। अगला फ़ायदा है हमारे पाचन के लिए। तो Dragon fruit में काफ़ी अच्छी मात्रा में फाइबर भी पाया जाता है और फाइबर के साथ साथ मैग्नीशियम जो होता है वो हमारे शरीर में कई सारे जो केमिकल रिएक्शंस होते हैं उनके लिए ज़रूरी होता है। हमारे जो फूड यानी कि अन्न जो भी हम खाते हैं उससे ऊर्जा की निर्मित है या फिर काफ़ी अच्छे ऐसे भी माना जाता है कि प्रोबायोटिक्स भी होते हैं इसमें, जो कि हमारे गट बैक्टीरिया यानी कि हमारे अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम में जो बैक्टीरिया होते हैं उन्हें अच्छा रखने के लिए, जो पाचन के लिए आवश्यक होते हैं ऐसे बैक्टीरिया, उन्हें अच्छा रखने के लिए, उनका नियंत्रण रखने के लिए भी ये काफ़ी मदद करता है। तो इसीलिए फिर पाचन अगर आपको अच्छा रखना है तो भी Dragon fruit आपको मदद करेगा। और उसी के साथ साथ हमारे जो मसल्स कॉन्ट्रैक्शन है यानी कि हमारी जो मांसपेशियाँ होती है उनमें, या फिर हमारे जो बोन यानी कि हड्डियों के फॉर्मेशन में, निर्मित के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है। तो इसीलिए अगला फ़ायदा भी Dragon fruit का यही है कि ये हमारी हड्डियों को और दांतों को मजबूत बनाता है, क्योंकि इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में मैग्नीशियम पाया जाता है। तो इसीलिए आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए, दांतों को मजबूत बनाने के लिए भी ये मदद करता है। उसके बाद अगला फ़ायदा है Dragon fruit का भूख बढ़ाने के लिए। तो भूख बढ़ाने के लिए कैसे? क्योंकि इसमें फाइबर की मात्रा अच्छी होती है, ये एक प्रोबायोटिक की तरह भी काम करता है। तो जैसे मैंने अभी कहा कि पाचन के लिए मदद करता है और जो विटामिन्स या फिर मिनरल्स की आवश्यकता होती है, मल्टी विटामिन जिसे कहेंगे, जैसे कई सारे विटामिन्स भी इसमें मौजूद है जो कि भूख बढ़ाने के लिए काफ़ी मदद करते हैं। तो इसीलिए कुछ कुछ लोगों को ये समस्या हो जाती है कि भूख नहीं लगती है, उसके कारण फिर वज़न बहुत कम होता है। ऐसे लोगों ने भी Dragon fruit ज़रूर लेना चाहिए अपने आहार में, उससे भी थोड़ा बहुत फ़र्क आपको ज़रूर पड़ेगा। उसके बाद हमारे बालों के लिए और हमारी त्वचा के लिए भी ये काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें कई सारे जो एंटीऑक्सीडेंट्स है, उसी के साथ साथ Vitamin C जैसे जो घटक होते हैं, मैग्नीशियम है या फिर जो भी मिनरल्स है इसमें मौजूद, वो हमारी त्वचा के स्वास्थ्य के लिए और बालों के स्वास्थ्य के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। तो कोई भी प्रकार की त्वचा की प्रॉब्लम है या फिर बालों में कोई समस्या है तो भी आप Dragon fruit आपके रोज़ के आहार में ज़रूर ले सकते हो। और एक बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगी Dragon fruit के बारे में। अगर आप सोचोगे Dragon fruit फेमस कब हुआ था हमारे यहाँ पे, जब भी डेंगू के लिए ऐसा माना जाता था कि डेंगू को फीवर जो होता है, डेंगू का जो बुखार आता है, उसे कम करने के लिए Dragon fruit और कीवी ये दो फल काफ़ी असरदार होते हैं। तो Dragon fruit डेंगू के लिए भी असरदार होता है, लेकिन क्यों? क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट।
है, एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है इसमें और Vitamin C जो होता है वो हमारी इम्यूनिटी, रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने के लिए मदद करता है। तो इसीलिए किसी भी प्रकार की जो बीमारी होती है उसे जल्दी ठीक करने के लिए ये आपको मदद करता है। और फिर इसी के कारण डेंगू का बुखार जो होता है उसे कम करने के लिए, उसके लक्षण कम करने के लिए ये मदद करता है। अब आप ये dragon fruit खा कैसे सकते हो? रेगुलर जैसे हम फल खाते हैं वैसे खा सकते हो, या फिर फ्रूट चाट, फ्रूट सलाद आप बना सकते हो, या फिर आपके मिल्क शेक है या फिर स्मूदी जैसा अगर आप कुछ बना के लेना चाहते हो तो वैसे भी बना सकते हो। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आप अब से dragon fruit ज़रूर खाओगे आपके आहार में और आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा अलग अलग रेसिपीज़ dragon fruit के साथ, और फिर मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपने कौन कौन सी रेसिपीज़ ट्राई की। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर भी करें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।